नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with Alok online institute में। मैं गौरव रंजन, आपका भूगोल पर्यावरण का एक्सपर्ट। हमारे यहाँ BEO की जो भर्ती परीक्षा आई है उसके लिए क्लासें आपको प्रोवाइड कराई जा रही हैं। रवि तिवारी सर अभी यहाँ पर मौजूद नहीं है क्योंकि उनके नानी जी का देहावसान हो गया है, स्वर्गवास हो गया, इसलिए वो किसी कारणवश यहाँ पर नहीं है। सर दो तारीख को आ जाएँगे यहाँ पर और बल्कि दो तारीख से आपकी कंटिन्यू वो क्लास लेंगे। साथ ही साथ आपको आ, मैथ और इतिहास की क्लास मिल ही रही है। एक महत्वपूर्ण सूचना और सूचना ये है कि जैसे ही हमारा वीडियो जाता है आप लोग बार बार पूछते हैं सर टीईटी क्या आप टीईटी का नहीं पढ़ाएँगे? देखिएगा हमारे यहाँ दो टीईटी के बैच चलाए गए थे और जो भी हमारे विद्यार्थी हैं उन्हें अच्छे से मालूम है कि पूरा का पूरा कोर्स हमने समाप्त कर दिया था। आपकी परीक्षा भी थी 22 दिसंबर को और 19 तारीख तक हमने आपको मैराथन दी थी, ठीक ना। चार मैराथन आपको मैं दे चुका था। उसके बाद जैसे ही आपकी परीक्षा की तिथि निर्धारित हो जाती है कि किस तारीख को आपकी परीक्षा होनी, हम फिर से आपको मैराथन देंगे और मैराथन के साथ साथ आपको प्रैक्टिस भी कराएँगे, सब कुछ होगा। पर थोड़ा सा धैर्य बनाए रहिएगा क्योंकि अधिकांश टीचर है नहीं, ravi sir है नहीं। जैसे ही ravi sir आ जाएँगे उनके मार्ग निर्देशन में सारी चीजें व्यवस्थित हो जाएँगी, ठीक ना। बात करते हैं अगर हम खंड शिक्षा अधिकारी की, तो खंड शिक्षा अधिकारी लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की जाने वाली तेरह वर्षों के बाद एक महत्वपूर्ण परीक्षा है और इस परीक्षा में केवल बीएड धारक ही केवल बीएड धारक ही इस फॉर्म को भर सकते हैं। आप हर बार क्वेश्चन पूछते हैं सर मैं टीईटी वाला हूं, केवल बीएड, जो लोग बीएड है वो लोग क्या कर सकते हैं, इस फॉर्म को भर सकते हैं और अधिकारी की पोस्ट ले सकते हैं। उस अधिकारी बनने तक के सफर में हम अंतिम तक आपके साथ रहेंगे, ना केवल हम प्री बल्कि प्री के साथ साथ आपको मेंस की भी तैयारी कराएँगे। तो पहले हमारा फोकस प्री एग्जाम पर है, पहले हम प्री की तैयारी कराएँगे क्योंकि जब आपका प्री निकलेगा तभी तो भाई मेंस की तैयारी कर पाएँगे। तो पहले हम प्री की तैयारी कराएँगे, आपको कुछ क्लासें अभी मिल रही हैं और भी कुछ क्लासें मिलने लगेंगी। पॉलिटी वाले सर की भी आपको क्लास मिलने लगेगी, ravi sir आ जाएँगे, ravi sir की भी क्लास मिलने लगेगी, सारी क्लासें आपको नियमित रूप से मिलने लगेंगी। हम आपको अभी भूगोल समझा रहे थे और एक ही टॉपिक को लेकर चल रहे हैं, भारत का परिचय, जिसमें मैंने आपको दो Lecture समझा दिए थे। आगे कंटिन्यू करते हैं और मैंने आपको अक्षांश देशांतर का विस्तार, भारत की मानक रेखा, कितने राज्यों से कौन सी रेखा गुजरती है, सारी चीजें हो गई थी। और तीसरे Lecture में हम बात करते हैं भारत के पड़ोसी देश। भारत के पड़ोसी देश, अगर हम भारत के पड़ोसी देशों की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? भारत के पड़ोसी। अगर हम बात करते हैं भारत के पड़ोसी देश की, तो भारत के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं? तो देखिएगा, पड़ोसी हमेशा उसको कहेंगे जिससे हमारी सीमा स्पर्श हो रही हो, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम पड़ोसी कहते हैं। तो भारत के अगर हम पड़ोसी राज्यों को या पड़ोसी देशों को देखें तो भारत के पड़ोसी जो देश हैं वो सात हैं। और सात पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं तो मानचित्र में देख लीजिएगा, मानचित्र पर आधारित क्वेश्चन पूछेगा लोक सेवा आयोग, इस बात को याद रखते हुए चलना है। तो एक हमारा पड़ोसी हो गया पाकिस्तान, दूसरा हमारा पड़ोसी हो गया अफगानिस्तान, तीसरा हमारा पड़ोसी हो गया चीन, चौथा हमारा पड़ोसी हो गया नेपाल, पांचवा हमारा पड़ोसी हो गया भूटान, छठा हमारा पड़ोसी हो गया म्यांमार और सातवां हमारा पड़ोसी हो गया बांग्लादेश। तो ये सात हमारे पड़ोसी हैं। और यहाँ पर श्रीलंका, तो श्रीलंका भारत का पड़ोसी नहीं है, क्योंकि श्रीलंका और भारत के मध्य में यहाँ पर पाल्क स्टेट, पाक जल संधि है। और पाक जल संधि क्या करती है, बढ़ते जरूर हम पाक जल संधि, लेकिन एक्चुअल में इसका नाम पी ए एल के पाल्क जल संधि है। तो ये पाक जल संधि भारत को भारत को श्रीलंका से अलग कर देती है, यानी श्रीलंका के साथ हमारी स्थलीय सीमा नहीं बनती है, बल्कि श्रीलंका के साथ हमारी जलीय सीमा बनती है, ठीक ना। हम अभी बताएंगे कि तमिलनाडु के चेन्नई से हमारा समुद्री मार्ग मापा जाता है। किसी भी देश का समुद्री क्षेत्र कितना होता है, 24 नॉटिकल मील होता है, 12 नॉटिकल मील होता है। इस प्रकार से समुद्री सीमा में हम आपको ये बात समझाएंगे। तो अभी केवल इतनी बात करते हैं कि भारत के हमारे सात पड़ोसी देश हैं, सात पड़ोसी देश हैं। अब ये बताइएगा, यदि हमारे सात पड़ोसी देश हैं तो ये पड़ोसी देश भारत के किसी ना किसी राज्य को स्पर्श कर रहे होंगे, भारत के किसी ना किसी राज्य को क्या कर रहे होंगे, किसी ना किसी राज्य को स्पर्श भी कर रहे होंगे। अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान की, तो आप देख सकते हैं पाकिस्तान गुजरात को स्पर्श करता है, राजस्थान को स्पर्श करता है, पंजाब को स्पर्श करता है, जम्मू कश्मीर को स्पर्श करता है और लद्दाख। अब याद रखने वाली बात यह है, पहले मैं पढ़ाता था कि पाकिस्तान भारत के चार राज्यों को स्पर्श करता है, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। अब चीजें बदल चुकी हैं, अब जम्मू कश्मीर राज्य नहीं है, बल्कि जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित राज्य है। जम्मू कश्मीर क्या है, तो जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित राज्य है और जम्मू कश्मीर के साथ साथ लद्दाख, ये दोनों पाकिस्तान को स्पर्श कर रहे हैं। तो बिना किसी देरी करते हुए हम इन चीजों को लिख लेंगे। एक साइड हम यहां पर लिखेंगे पड़ोसी, पड़ोसी देश, ठीक ना, दिख रहा है ना यहां पर, हाँ। और एक साइड हम लिखेंगे भारतीय राज्य। यहां पर हम भारत के कौन कौन से राज्य हैं जो इनको स्पर्श करते हैं, तो एक साइड हम लिख लेंगे भारतीय राज्य। तो पड़ोसी देशों की अगर बात करें तो एक पड़ोसी देश यहाँ पर है और यहाँ पर जो पड़ोसी देश है इसका नाम है पाकिस्तान। एक पड़ोसी देश यहाँ पर पाकिस्तान, और पाकिस्तान किस किस को स्पर्श करता है मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर के बाद एलडी, और एलडी का मतलब यहाँ पर लद्दाख से है। जम्मू कश्मीर के बाद एलडी, और एलडी का अर्थ यहाँ पर लद्दाख से है। तो अगर देखा जाए तो पाकिस्तान भारत के तीन राज्य गुजरात, राजस्थान, पंजाब और साथ ही साथ दो केंद्र शासित राज्य, और केंद्र शासित राज्य की बात करें तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख को स्पर्श करता है। दूसरा अगर बात करते हैं तो दूसरा हमारे पास है अफगान, दूसरा हमारे पास है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान ए रहा तो अफगानिस्तान ए, तो अफगानिस्तान किसको स्पर्श करता है? तो अफगानिस्तान केवल लद्दाख को स्पर्श करता है, ना कि जम्मू कश्मीर को। तो अफगानिस्तान लद्दाख को स्पर्श करता है, तो हम पूरा नाम लिख दे रहे हैं यहाँ पे लद्दाख, ठीक ना। किसको स्पर्श करता है? तो स्पर्श करता है लद्दाख को। उसके बाद तीसरे देश का नाम आता है चीन यानी चाइना। और चाइना की अगर अब बात करते हैं तो चाइना यहां पर लद्दाख को स्पर्श करता है, यहां पर हिमाचल प्रदेश को स्पर्श करता है, लद्दाख को, हिमाचल प्रदेश को, उत्तराखंड को स्पर्श करता है, उत्तराखंड के बाद यहां पर सिक्किम को स्पर्श करता है और सिक्किम के बाद अरुणाचल प्रदेश को, ठीक ना। तो एक एक से लिखेंगे हम। एलडी को स्पर्श करता है यानी लद्दाख को स्पर्श करता है, हिमाचल प्रदेश को स्पर्श करता है, उत्तराखंड को स्पर्श करता है, सिक्किम को स्पर्श करता है, सिक्किम, और सिक्किम के बाद स्पर्श करता है Arunachal Pradesh, A R U N P. किसको स्पर्श करता है? Arunachal Pradesh, A R U N P, Arunachal Pradesh को स्पर्श करता है, ठीक ना। उसके बाद चीन के बाद आगे बढ़ते हैं तो चीन के बाद हमारा देश आ जाता है नेपाल। अगर हम नेपाल की बात करें तो नेपाल किस किस को स्पर्श करता है? तो अगर नेपाल को देखेंगे आप अच्छे से तो नेपाल यहां पर उत्तराखंड को स्पर्श कर रहा है, यहां पर उत्तर प्रदेश को स्पर्श कर रहा है, बिहार को स्पर्श कर रहा है, सिक्किम को स्पर्श कर रहा है और वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल को स्पर्श कर रहा है, ठीक ना। तो लिख लेंगे हम, नेपाल उत्तराखंड को स्पर्श करता है, उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है, बिहार को स्पर्श करता है, सिक्किम को स्पर्श करता है, सिक्किम, और सिक्किम के बाद किसको? अरुणाचल प्रदेश को स्पर्श करता है। सिक्किम के बाद किसको स्पर्श करता है? अरुणाचल प्रदेश। कौन सा? नेपाल। नेपाल के बाद अगला देश आ जाता है हमारा जिसका नाम है भूटान। नेपाल के बाद अगला देश आ जाता है हमारा जिसका नाम है भूटान। और अगर हम भूटान की बात करते हैं आपसे तो देख लीजिएगा यहाँ पर सिक्किम को स्पर्श कर रहा है, पश्चिम बंगाल पूरा ऊपर तक फैला, पश्चिम बंगाल को स्पर्श कर रहा है, अरुणाचल प्रदेश को स्पर्श कर रहा है और असम को, ठीक ना। तो हम लिख लेंगे, हम लिखेंगे सिक्किम को स्पर्श करता है, सिक्किम, वेस्ट बंगाल को स्पर्श करता है, ठीक ना, असम को स्पर्श करता है और असम के साथ अरुणाचल प्रदेश को, ठीक ना। ये पांच राज्यों को कर रहा है, ठीक ना। अभी देखिएगा यहां से कितने सारे महत्वपूर्ण प्रश्न मिल जाएंगे आपको, ठीक ना। अगला भूटान के बाद आते हैं हम म्यांमार देश पर। अगर म्यांमार की बात करते हैं तो चार राज्य म्यांमार को स्पर्श करते हैं। यहां पर है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ठीक ना। तो कौन कौन से? तो एक का नाम हो गया Arunachal Pradesh, A R U N P, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur मणिपुर, और मणिपुर के साथ साथ एक कौन सा है? तो मणिपुर के साथ साथ आपका हो जाएगा मिजोरम, मिजोरम। उसके बाद हमारा एक देश और बचता है जिसको स्पर्श करता है, देश का नाम है बांग्लादेश। और बांग्लादेश किस किस को स्पर्श करता है? तो बांग्लादेश की अगर बात करें तो यहाँ पर वेस्ट बंगाल को स्पर्श करता है, यहाँ पर मेघालय को स्पर्श करता है, त्रिपुरा को स्पर्श करता है, मिजोरम को स्पर्श करता है, और साथ ही साथ यहाँ पर किसको स्पर्श करता है? असम। तो एक एक से हम लिख लेंगे, असम को स्पर्श करता है, वेस्ट बंगाल को स्पर्श करता है, मेघालय को स्पर्श करता है, मेघालय, मेघालय को स्पर्श करता है, असम, पश्चिम बंगाल, मेघालय। मेघालय के आगे आइएगा तो त्रिपुरा, और त्रिपुरा के साथ साथ मिजोरम, इतने राज्यों करता है। देखिएगा यहाँ पर एक त्रिपुरा राज्य है, त्रिपुरा, और इस त्रिपुरा को तीनों ओर से बांग्लादेश स्पर्श करता है। आपसे क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि एक ऐसे राज्य का नाम बताइए भारत के जिसको बांग्लादेश तीन ओर से घेरे हुए है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाता है? इसका सही आंसर हो जाता है त्रिपुरा। यहां से सर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, कई बार पूछ लेता है, चार देश दे देगा आपको या चार आपको भारत के राज्य दे देगा। मान लीजिएगा एक नाम दे दिया उसने अरुणाचल प्रदेश, एक का नाम नागालैंड, एक का नाम मणिपुर, एक का नाम असम। अब पूछ लेगा निम्नलिखित में से कौन सा म्यांमार को स्पर्श नहीं करता है, तो देख लीजिएगा म्यांमार को अरुणाचल प्रदेश करता है, नागालैंड करता है, मणिपुर, मिजोरम, असम नहीं करता है, तो असम इसका सही आंसर, असम इसका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा, कौन सा राज्य, भारत का कौन सा राज्य ऐसा है जो केवल नेपाल को स्पर्श करता है और किसी को स्पर्श नहीं करता है। तो नेपाल को देखिएगा उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड देखो चीन को भी स्पर्श करता है, उत्तर प्रदेश किसी को नहीं करता और बिहार किसी को नहीं करता, सिक्किम भी चीन को करता है, अरुणाचल प्रदेश को भी। तो ऐसे दो राज्यों के नाम जो केवल नेपाल को स्पर्श करते हैं, तो एक का नाम हो जाएगा उत्तर प्रदेश और एक का नाम हो जाएगा बिहार। आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल में पढ़ाया जाएगा, मैं ही पढ़ाऊंगा आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल पढ़ाऊंगा मैं, और उससे जो करंट के संबंधित प्रश्न आएंगे वो आपको ravi sir कंप्लीट कराएंगे। अब उसमें जब मैं पढ़ाता हूं यूपी स्पेशल तो क्वेश्चन आता है कि उत्तर प्रदेश कितने राज्यों को स्पर्श करता है, याद रखिएगा आठ, आठ राज्यों को स्पर्श करता है, एक केंद्र शासित राज्य को स्पर्श करता है दिल्ली को, और एक देश को स्पर्श करता है, किस देश को स्पर्श करता है तो नेपाल को। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसी में सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन अब आता है, भारत में ऐसे कितने राज्य हैं, अच्छे से समझिएगा, अच्छे से सुनिएगा, भारत में ऐसे कितने राज्य हैं जो किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं, राज्य पूछ रहा है। अब एक नया क्वेश्चन, भारत में ऐसे कितने केंद्र शासित राज्य हैं जो किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं? भारत में ऐसे कितने राज्य हैं जो किसी दूसरे के दूसरे राज्य को स्पर्श करते हैं? केंद्र शासित राज्य पूछा जा रहा है, तो दो है।
भारत में दो केंद्र शासित राज्य हैं, एक का नाम जम्मू कश्मीर, एक का नाम लद्दाख, जो किसी देश को स्पर्श करते हैं, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन। नया क्वेश्चन, लद्दाख किस किस को स्पर्श करता है? तो लद्दाख पाकिस्तान को भी स्पर्श करता है, लद्दाख अफगानिस्तान को भी स्पर्श करता है और लद्दाख चीन को भी। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करंट का बनेगा। भारत के एक ऐसे केंद्र शासित राज्य का नाम बताइएगा जो चीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान तीनों को स्पर्श करता है। आपका आंसर होगा लद्दाख। जम्मू कश्मीर केवल एक राज्य को स्पर्श करेगा और जम्मू कश्मीर जिस राज्य को स्पर्श या जिस देश को स्पर्श करेगा उसका नाम केवल पाकिस्तान है, ठीक ना। देख लीजिएगा, अफगानिस्तान को नहीं कर रहा है और ना ही लद्दाख को। अब आइएगा हम राज्यों की बात करते हैं कि भारत के ऐसे कितने राज्य हैं जो किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं। तो देख लीजिएगा, हम लोग काउंटिंग करेंगे। गुजरात एक, और रिपीटेड नहीं करना है, राजस्थान दो, पंजाब तीन, ठीक ना। हम गोला मारते जाएंगे। लद्दाख को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि लद्दाख केंद्र शासित राज्य है, राज्यों की बात हो रही है। हिमाचल प्रदेश चौथे नंबर पर, उत्तराखंड पांचवा, सिक्किम छठा, अरुणाचल प्रदेश सात। जो राज्य काउंट हो जाएगा उसको नहीं गिनेंगे। उत्तराखंड काउंट हो गया नहीं गिनेंगे। उत्तर प्रदेश का नंबर हो गया आठ, बिहार, बिहार हो गया नौ, सिक्किम को काउंट कर लिया, अरुणाचल प्रदेश को आप काउंट नहीं करेंगे। सिक्किम को भी काउंट कर लिए, पश्चिम बंगाल को काउंट नहीं किए तो पश्चिम बंगाल हो गया दस, असम हो गया आपका ग्यारह, और अरुणाचल प्रदेश को काउंट कर लिए तो अब नहीं करेंगे। नागालैंड, नागालैंड जो हो गया, नागालैंड हो गया बारह, मणिपुर, मणिपुर हो गया तेरह, और मिजोरम, मिजोरम हो गया आपका चौदह, ठीक ना। मिजोरम आपका कौन सा हो गया, मिजोरम आपका हो गया चौदह। असम, असम को हम काउंट कर चुके हैं, एक ही है ग्यारह नंबर पर। पश्चिम बंगाल को भी काउंट कर लिए। मेघालय, मेघालय को काउंट नहीं किए हैं तो मेघालय हो जाएगा आपका कौन सा, मेघालय हो जाएगा पंद्रह। त्रिपुरा और मिजोरम, मिजोरम को काउंट कर लिए, त्रिपुरा को काउंट नहीं किए तो त्रिपुरा का नंबर कौन सा हो जाएगा, तो त्रिपुरा का नंबर हो जाएगा सोलह। तो भारत में ऐसे कितने राज्य हैं, भारत में ऐसे कितने राज्य हैं जो किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं? अगर इस प्रकार से क्वेश्चन आए तो भारत में ऐसे राज्य जो किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं उनकी संख्या है कितनी, तो उनकी संख्या है आपकी सोलह। उनकी संख्या कितनी है, तो उनकी संख्या हो जाएगी आपकी सोलह। आपको याद रखना है उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, तो उनकी संख्या हो जाएगी आपकी सोलह है। तो भारत में सोलह राज्य ऐसे हैं जो किसी दूसरे देश को क्या करते हैं, किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक ना। जल्दी से अब इसका आप स्क्रीनशॉट क्या लेंगे, चलिए ले लीजिएगा तब भी, ठीक ना, चीजें आएंगी समझ में। चलिए इसको हम मिटा देते हैं।
अब बात करते हैं हम भारत की तटीय राज्य की, भारत के तटीय राज्य, भारत के तटीय राज्य। अगर बात की जाए कि तटीय राज्य किसे कहेंगे, तो ऐसे राज्य जो तट के किनारे स्थित हों, ऐसे राज्य जो तट के किनारे स्थित हों उन्हें हम तटीय राज्य कहते हैं। फिर से समझ लीजिएगा, ऐसे राज्य जो तट के किनारे स्थित होते हैं उनको हम तटीय राज्य कहते हैं। देख लीजिएगा, तो भारत में यहाँ पर कुछ राज्य हैं जो तट के किनारे हैं। हम उन्हीं राज्यों को तटीय राज्य कहेंगे जिनके पास समुद्र होगा या जो समुद्र के किनारे स्थित होंगे, ठीक ना। तो अगर इन राज्यों की बात करें तो इन राज्यों की संख्या नौ निकल के आती है। ये भारत का मानचित्र तो बना ही है, हम यहाँ पर एक अलग से बना देते हैं। अगर यहाँ पर राज्यों की बात की जाए तो गुजरात एक हो गया, महाराष्ट्र दो हो गया, गोवा तीन हो गया, कर्नाटक चार हो गया, केरला पांच हो गया, तमिलनाडु यहाँ पर छह हो गया, आंध्र प्रदेश सात हो गया, उड़ीसा आठ हो गया और वेस्ट बंगाल कितना हो गया, तो वेस्ट बंगाल आपका कितना हो गया, तो वेस्ट बंगाल हो गया नौ। तो भारत में तटीय राज्यों की संख्या कितनी है, तो भारत में तटीय राज्यों की संख्या नौ है। कितनी है? नौ है। या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि भारत में ऐसे कितने राज्य हैं जो समुद्र के किनारे स्थित हैं, तो भारत में ऐसे राज्य जो समुद्र के किनारे स्थित हैं उनकी संख्या कितनी है, तो उनकी संख्या नौ। अच्छे समझिएगा, अगर मान लीजिएगा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ये नौ तटीय राज्यों में कोई ना कोई एक ऐसा राज्य होगा जिसकी तटरेखा की लंबाई सर्वाधिक होगी, तो ऐसे राज्य का नाम पूछा जाए जिसकी तटरेखा की लंबाई सर्वाधिक है तो उस राज्य का नाम होगा गुजरात। गुजरात राज्य की तटरेखा की लंबाई सर्वाधिक है। अब एक ऐसा भी राज्य होगा जिसकी तटरेखा की लंबाई सबसे कम होगी, तो सबसे लंबी तटरेखा की लंबाई वाला राज्य गोवा। देख लीजिएगा, गोवा ये है, इतनी छोटी तटरेखा है। और गुजरात की देखिएगा यहाँ से ऐसा ऐसा टूटी फूटी है, क्रीक बोलते हैं इनको, ठीक ना, ये गुजरात की है। मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा, ए वाला तट जो है आगे वाली दिशा भारत की पूरब होती है और पीछे वाली पश्चिम, तो इसको नाम दे दिया गया पूर्वी तट और इसको नाम दे दिया जाएगा पश्चिमी तट। ये पूर्वी तट है, पश्चिमी तट, तो इसको हमने एक नाम दे दिया और इसको एक नाम दे दिया गया पूर्वी तट, और इसको नाम क्या दे दिया गया, इसको नाम दे दिया पश्चिमी तट। पूर्वी तट और कौन सा तट, पूर्वी तट और पश्चिमी तट। तो अगर मैं कहूं कि भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य गुजरात किस तट पर है, पश्चिमी तट पर है। मैं कहूं भारत की सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य गोवा किस तट पर है, पश्चिमी तट। अगर मान लीजिएगा एग्जामिनर ऐसा पूछ ले कि पूर्वी तट पर सर्वाधिक लंबी तटरेखा वाला राज्य बताएं, तो पूर्वी तट पर सर्वाधिक लंबी तटरेखा वाला राज्य आंध्र प्रदेश।
और पूर्वी तट पर सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य पूछा जाए तो पूर्वी तट पर सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य पश्चिम बंगाल, ठीक ना? सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य कौन सा हो जाएगा पूर्वी तट पर? पश्चिम बंगाल। आपको ये याद रखना है। अब एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य बताइएगा, सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य ऑब्लिक का निशान केंद्र शासित राज्य। तो सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य और यहाँ पर ऑब्लिक का निशान होगा और लिखा होगा केंद्र शासित राज्य बताएँ, केंद्र शासित राज्य कौन सा है। अगर इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए और पहला ऑप्शन है गुजरात, दूसरा ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, सॉरी दूसरा ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तीसरा आपका है तमिलनाडु, तमिलनाडु, और चौथा आपका आ जाता है अंडमान निकोबार। चौथा आपका क्या आ जाता है? चौथा आपका आ जाता है अंडमान निकोबार। अगर मान लीजिएगा इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाए तो अंडमान निकोबार है यहाँ पर, तो सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य या केंद्र शासित राज्य पूछा जाए तो इसका सही आंसर हो जाएगा अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार राज्य नहीं बल्कि केंद्र शासित राज्य सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। ये भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, ना कि द्वीप, सबसे बड़ा द्वीप समूह है, ठीक ना। द्वीप समूह जहां पर कई सारे द्वीप हो, लगभग पांच सौ बहत्तर द्वीप है यहाँ पर, ठीक ना। तो अगर राज्य और केंद्र शासित राज्य में पूछी जाए तो सबसे आगे होगा हमारा अंडमान निकोबार। उसके बाद पूरे अगर हम मान लीजिएगा ऐसा क्वेश्चन बनाए कि भारत के सर्वाधिक लंबी तटरेखा वाले राज्य ऑब्लिक केंद्र शासित राज्य कौन कौन से हैं, भारत के सबसे लंबी तटरेखा वाले राज्य ऑब्लिक केंद्र शासित राज्य कौन कौन से हैं, तो पहले नंबर पर आपका अंडमान निकोबार आएगा। पहले नंबर पर आपका कौन सा आएगा, तो पहले नंबर पर आपका आ जाएगा अंडमान निकोबार। दूसरे नंबर पर आपका कौन सा आ जाएगा, तो दूसरे नंबर पर आ जाएगा आपका गुजरात। और तीसरे नंबर पर आपका कौन सा आ जाएगा, तो तीसरे नंबर पर आ जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। राज्य और केंद्र शासित राज्यों में अगर पूछा जाएगा तो इस प्रकार से आपका आंसर आएगा, इस प्रकार से आपका आंसर आएगा, ठीक ना, समझ गए। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा और एक स्क्रीनशॉट इसका भी लीजिएगा। चलिए अब चलिएगा, अब आपको थोड़ा मैथमेटिक्स समझाते हैं कहां से वो कैसे आपको क्वेश्चन में फंसाता है। मान लीजिएगा आपसे कहें हम कि वर्तमान समय में राज्यों की संख्या, तो वर्तमान समय में राज्यों की संख्या 28 हर कोई जान रहा है। 28 में से 16 राज्य हमारे हमारे पास ऐसे हैं जो किसी दूसरे देश के साथ अपनी सीमा बनाते हैं, यानी 16 राज्यों के पास अंतरराष्ट्रीय सीमा है। ये 16 राज्य भारत के किसी ना किसी दूसरे राज्य को, किसी ना किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं। और 9 राज्य हमारे पास ऐसे भी हैं जो समुद्र के किनारे हैं। 9 राज्य हमारे पास ऐसे भी हैं जो कहां पर हैं, जो समुद्र के किनारे हैं। अगर 16 और 9 को अगर हम जोड़ लें तो इस 16 और 9 को जोड़ेंगे तो कुल मिला के कितने राज्यों की बात हो गई, कुल मिला के राज्यों की बात होगी 25।
है 28, 25 की हमने बात कर ली, इन 25 में 9 समुद्र के किनारे हैं और 16 क्या है, किसी दूसरे राज्य को स्पर्श करते हैं। तो बचे कितने? 28 में से अगर 25 गए तो बचे कितने? तीन राज्य अभी भी हमारे पास शेष हैं। क्या आप लोगों में से कोई ये तीन राज्य बचा बता सकता है? तो अगर हम इन तीन राज्यों की बात करें कि तीन राज्य कौन-कौन से हैं, तो देखिएगा 16 राज्यों में और 9 राज्यों में, यानी समुद्र के किनारे स्थित राज्यों में और किसी दूसरे देश को स्पर्श करने वाले राज्यों में कहीं पर भी मध्य प्रदेश की चर्चा नहीं हुई है। कहीं पर भी मध्य प्रदेश के साथ साथ ना तो छत्तीसगढ़ की चर्चा हुई है और ना ही छत्तीसगढ़ के साथ साथ कहीं पर झारखंड की चर्चा हुई है। साथ ही साथ उनतीसवें राज्य के रूप में किसका निर्माण हुआ था? तेलंगाना, और एक और महत्वपूर्ण राज्य रह जाता है हरियाणा। आप इन पांच राज्यों को अच्छे से देख लीजिएगा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना और हरियाणा। बताइएगा क्या पांच राज्यों में से यहाँ पर आपको कोई राज्य दिख रहा है? बताइएगा। अगर इस, अच्छा वो मिटा दिए हम, चलिए। तो ये पांच राज्य हैं कहाँ? निकल के संख्या आनी चाहिए थी तीन, निकल के संख्या आनी चाहिए थी यहाँ पर तीन, लेकिन निकल के संख्या आई पांच। ये कैसे हो गया? ये ऐसे हो गया कि दो राज्य हमारे पास ऐसे हैं, एक का नाम गुजरात है और दूसरे का नाम पश्चिम बंगाल है। दो राज्य हमारे पास ऐसे हैं जो इन सोलह राज्यों में भी शामिल हैं और इन नौ राज्यों में भी शामिल हैं, यानी समुद्र के किनारे भी स्थित हैं और किसी दूसरे देश को स्पर्श भी कर रहा है। अगर देखा जाए मानचित्र में तो देखिएगा गुजरात समुद्र के किनारे भी है, पाकिस्तान को स्पर्श भी कर रहा है। पश्चिम बंगाल समुद्र के किनारे भी है और बांग्लादेश को स्पर्श भी कर रहा है। बांग्लादेश के साथ साथ यहाँ पर नेपाल और नेपाल के साथ साथ भूटान को भी स्पर्श कर रहा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के ऐसे दो राज्यों के नाम बताइएगा जो समुद्र के किनारे भी हैं और किसी दूसरे देश को स्पर्श भी करते हैं, तो ऐसे दो राज्यों के नाम कौन से होंगे? एक का नाम गुजरात और एक का नाम पश्चिम बंगाल। तो यदि यहां से दो हम माइनस कर दें, यानी गुजरात और पश्चिम बंगाल को, तो या तो यहां जोड़ें या यहां जोड़ें, तो दो अगर माइनस कर देंगे, यानी दो यहां पर प्लस कर देंगे, 25 में से दो माइनस करेंगे तो हो जाएंगे 23, और 28 में से 23 घटाएंगे तो कितने राज्य निकल जाएंगे? पांच। यानी ये पांच राज्य ऐसे हैं जो ना तो समुद्र के किनारे हैं और ना ही किसी दूसरे देश को स्पर्श कर रहे हैं। तो फिर भैया हैं कहां पर ये? तो ये कहां पर है? ये राज्य जो है वो पूर्ण रूप से किसी ना किसी भारतीय राज्य के द्वारा, पूर्ण रूप से किसी ना किसी भारतीय राज्य के द्वारा क्या है, घिरे हुए हैं, पूर्ण रूप से किसी ना किसी भारतीय राज्य के द्वारा घिरे हुए हैं। तो ऐसे राज्य जो चारों ओर से धरातल के द्वारा घिरे हुए होते हैं, उन राज्यों को हम स्थल आबद्ध राज्य, इंग्लिश में लैंड लॉक स्टेट या स्थल रुद्ध राज्य कहा कहते हैं। क्या कहते हैं? लैंड लॉक स्टेट, इंग्लिश में लैंड लॉक स्टेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंग्लिश में लैंड लॉक स्टेट कहा जाता है। स्थल आबद्ध राज्य, क्या नाम दिया जाता है? नाम दिया जाता है स्थल आबद्ध राज्य। क्या नाम दिया जाता है? नाम दिया जाता है स्थल आबद्ध राज्य। तो कौन कौन से राज्य स्थल आबद्ध राज्य हैं? तो ये पाँच हैं। कौन से हैं? पाँच। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना और हरियाणा। ये ना तो समुद्र के किनारे और ना ही किसी दूसरे देश को स्पर्श करते हैं। आपसे वो कठिन से कठिन प्रश्न पूछने का इच्छा रखेगा। कौन? आपका एग्जामिनर। मानचित्र पर भी आधारित क्वेश्चन वो पूछेगा, ठीक ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के पड़ोसी देश हमने आपको समझा दिए। एक छोटा सा पॉइंट और समझाते हैं आपको। North east, north east India, north east India, north east India, Hindi में उत्तर पूर्वी भारत, उत्तर पूर्वी भारत। इसी को हम पूर्वोत्तर भारत के नाम से भी जानते हैं। भारत के पूर्व उत्तर दिशा में पूर्वोत्तर भारत, इसी को एक नाम दिया जाता है, नाम दिया जाता है पूर्वोत्तर भारत। क्या नाम दिया जाता है? तो नाम दे दिया जाता है पूर्वोत्तर भारत। अगर हम पूर्वोत्तर भारत का पहली बात अगर हम डायग्राम बनाएँ तो इस प्रकार से बनेगा। ये है हमारे पूर्वोत्तर भारत, ठीक ना। अगर हम राज्यों की बात करते हैं तो यहाँ पर मैं इंडिकेट कर दे रहा हूं कौन से पहला राज्य यहाँ पर हो गया, दूसरा यहाँ पर हो गया, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है, छठा यहाँ पर है, सातवां यहाँ पर है, आठवां ये है। ये कौन कौन से राज्य हैं तो यहाँ पर लिख दे रहा हूं। जो एक नंबर दिया हूं इस राज्य को, इसका नाम है सिक्किम। एक नंबर जिसको दिया हूं इसका नाम सिक्किम है। जो दूसरा नंबर यहां पर दिया हूं इसका नाम मेघालय है। यहां पर कौन सा है? मेघालय है। जो तीसरा नंबर दिया है मैंने यहां पर, अभी मैं आपको दिखा दूंगा मानचित्र में, यहां पर ये तीसरा नंबर जो दिया है इसका नाम असम है। जो चौथा नंबर यहां पर दिया है इसका नाम अरुणाचल प्रदेश है। चौथे का नाम क्या है? तो चौथा जो यहां पर है इसका नाम है अरुणाचल प्रदेश। जो पांचवा है इसका नाम क्या है? तो पांचवा जो है इसका नाम है नागा, नागालैंड। जो छठा है, छठा का नाम क्या है? नागालैंड के बाद मणिपुर। नागालैंड के बाद यहां पर कौन सा है? तो यहां पर मणिपुर है। सातवां जो है इसका नाम मिजोरम है। सातवां जो है इसका नाम मिजोरम है। और आठवां जो है इसका नाम है त्रिपुरा।
आठवां जो है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है त्रिपुरा। तो ये ये राज्य है, इन राज्यों को पूर्वोत्तर भारत या उत्तर पूर्वी भारत कहा जाता है। अगर मानचित्र में दिखाएं तो मानचित्र में यहां पाए जाएंगे आपके, देखिएगा। अगर मानचित्र की बात करें तो यहाँ पर है, देखिएगा, ये आपका सिक्किम रहा, ये आपका यहाँ पर मेघालय है, यहाँ पर असम है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम और त्रिपुरा है। आप काउंट कर लीजिएगा, आठ होंगे, एक एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। तो पूर्वोत्तर भारत में अगर बात करें तो पूर्वोत्तर भारत के अंतर्गत आठ राज्य आते हैं। अब इन पूर्वोत्तर भारत के आठ राज्यों में अगर हम बात करें कि पूर्वोत्तर भारत के आठ राज्यों में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो है वो असम है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा तो सब सबसे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा असम, और सबसे छोटा पूछा जाएगा तो सिक्किम। सबसे छोटा पूछा जाए तो सबसे छोटा सिक्किम। इन आठ राज्यों में से अगर सिक्किम को हटा दिया जाए तो कितने राज्य बचते हैं? तो सात राज्य बचते हैं। और इन सात राज्यों के लिए एक शब्द यूज किया जाता है और शब्द यूज किया जाता है सेवन सिस्टर्स। क्या नाम दिया जाता है? नाम दिया जाता है सेवन सिस्टर्स, सात बहनें। क्या नाम दिया जाता है? सेवन सिस्टर या सात बहनें इनको नाम दिया जाता है। याद रखिएगा, सात बहनें इनको क्या दिया जाता है? सात बहनें इनको एक नाम दे दिया गया। तो उत्तर पूर्वी भारत या पूर्वोत्तर भारत के अंतर्गत कुल आठ राज्य आते हैं। इन आठ राज्यों में से सात राज्यों को हम सेवन सिस्टर कहते हैं। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा राज्य सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है, पूर्वोत्तर भारत का कौन सा राज्य सेवन सिस्टर में शामिल नहीं है, तो कौन सा नहीं है? सिक्किम शामिल नहीं है। पूर्वोत्तर भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा असम और छोटा पूछा जाए तो सिक्किम। अब अगर मान लीजिएगा थोड़ा एक स्टेप आगे बढ़े, आपसे पूछ लिया जाए कि सेवन सिस्टर में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा, तो हमें दिख रहा है असम है, और पूछ लिया जाए कि सेवन सिस्टर में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा, तो देख लीजिएगा सिक्किम तो है नहीं। अब सिक्किम नहीं है तो कौन बचा? त्रिपुरा। सिक्किम नहीं है तो कौन सा बचा? तो त्रिपुरा सेवन सिस्टम में, सॉरी सेवन सिस्टर में सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा? तो सबसे छोटा हो जाएगा आपका त्रिपुरा। सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा? त्रिपुरा। तो आज की क्लास रही, कैसी रही, फीडबैक के माध्यम से जरूर बताइएगा। नीचे स्क्रॉलिंग में आपके लिए एडमिशन के लिए WhatsApp नंबर चल रहा है, इस WhatsApp नंबर पर आपको एंट्री BEO लिख के भेजना है, Block Education Officer, ठीक ना, खंड शिक्षा अधिकारी BEO लिखकर भेजना है। जो भी एडमिशन की प्रक्रिया, फी क्या है, ये सब आपको मैसेज के माध्यम से, कहां पर आपकी क्लास चलेंगी, क्या शेड्यूल होगा, कब से क्लासें रनिंग होनी है, ये सारी की सारी प्रक्रिया आपको वहां पर समझा दी जाएगी। ठीक है मित्रों, आशा करते हैं कि आप जल्द ही हमसे जुड़ने का प्रयास करिएगा और निश्चिंत रहिए आप लोग, पूर्ण रूप से आपकी तैयारी कराई जाएगी, प्रिंटेड नोट्स दिया जाएगा, आपका सिलेबस हो जाएगा। जब पूरा सिलेबस हो जाएगा उसके बाद आपको प्रैक्टिस भी कराई जाएगी, प्रैक्टिस सेट दिया जाएगा संस्थान की ओर से।
आपको पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल मिलेगा। ravi sir आएंगे, वो बताएंगे, और कुछ अगर दिया जाना है और जैसे भी यथासंभव आपकी सहायता की जा सकती है, आपको आपके मुकाम तक पहुंचाया जा सकता है, वो सारी की सारी चीजें target with Alok online institute आपके साथ जरूर करेगा। ये इंस्टीट्यूट कभी भी आपको धोखा नहीं देगा, कभी भी आपके साथ ऐसा कोई बर्ताव नहीं करेगा जिसके कारण से आपके भविष्य के साथ कोई खिलवाड़ किया जा सके। ठीक है मित्रों, तो इन्हीं शब्दों के साथ आज मैं आपसे अलविदा चाहता हूं। जय हिंद मित्रों।